नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma ALL HP notification में। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं शाम 5 बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। हिमाचल में बादल फटने से लोग छियालीस लोग अभी भी लापता, राजबन में दो शव मिले, बचाव कार्य जारी। हिमाचल प्रदेश में बुधवार मध्य रात्रि छह जगह बादल फटने से भारी तबाही मची है। इस जलप्रलय में अब तक सात लोगों की मौत हो गई है, जिनमें जिनके शव बरामद कर लिए गए हैं, जबकि छियालीस लापता हैं। समेज में छत्तीस, बागीपुल व मंडी के राजबन में पाँच पाँच लोग लापता हैं। चौहार घाटी के राजबन में शुक्रवार को सर्च अभियान के दौरान दो और शव बरामद हुए हैं। अब तक कुल पाँच शव मिले हैं, पाँच अभी लापता हैं। लापता लोगों को लोगों की तलाश के लिए एनडीआरएफ, एसडीआरएफ व अन्य टीमें जुटी हुई हैं। वहीं सीएम सुक्खू ने समेत पहुंचकर बादल फटने से हुए नुकसान का जायजा लिया। समेज में सीएम सुक्खू बोले, प्रभावितों को जल्द देंगे आपदा राहत पैकेज, तीन महीने का किराया। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू शुक्रवार दोपहर को शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर व विधायक रामपुर नंदलाल के साथ समेज पहुंचे। इस दौरान सीएम ने बादल फटने से हुए नुकसान का जायजा लिया। डीसीपी मुंबई बनकर लाखों ठगे लाखों रुपए ठगे, हमीरपुर पुलिस ने पाँच दिन में लौटाए, जाने पूरा मामला। हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर जिले के गलोड़ निवासी व्यक्ति से पाँच दशमलव चौंतीस लाख रुपए की ऑनलाइन ठगी के मामले को हमीरपुर पुलिस ने पाँच दिन में सुलझा दिया है। साइबर ठगी का शिकार व्यक्ति को पुलिस के माध्यम से यह फैसल पैसा जो है वापस मिल गया है। कस्टम में ड्रग और हवाला के पैसों और आतंकी गतिविधियों में संलिप्तता होने का डर दिखाकर यह ठगी 24 जुलाई को की गई थी। मनाली में शिमला के चौपाल निवासी युवक की हत्या, बगीचे में मिला शव। हिमाचल प्रदेश के मनाली में शिमला जिले के चौपाल निवासी एक युवक की हत्या का मामला सामने आया है। युवक का शव मनाली के साथ लगते अलेऊ गांव के पास बगीचे में पड़ा मिला। बताया जा रहा है कि युवक यहां एक होटल में सहायक प्रबंधक के तौर पर कार्यरत था। हिमाचल के कई भागों में पाँच दिन भारी बारिश का येलो अलर्ट, जाने मौसम पूर्वानुमान। हिमाचल प्रदेश के कई भागों में पाँच दिन भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के अनुसार राज्य के कई क्षेत्रों में 8 अगस्त तक बारिश का दौर जारी रहेगा। 2 से 7 अगस्त तक कुछ स्थानों पर भारी बारिश का येलो अलर्ट है। वहीं बीती रात सेवबाग में 19.0, केलोंग में 3.0, बजौरा में 2.5 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। पीएम मोदी से मिले नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर, त्रासदी की दी पूरी जानकारी, मिला ये आश्वासन। हिमाचल प्रदेश में बुधवार मध्य रात्रि छह जगह बादल फटने से भारी तबाही मची। इस जल प्रलय में अब तक सात लोगों की मौत हो गई, जिनके शव बरामद कर लिए हैं, जबकि छियालीस लापता है। इसी बीच हिमाचल में नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने आज नई दिल्ली में पीएम मोदी नरेंद्र मोदी से मुलाकात की है। जयराम ठाकुर ने हिमाचल प्रदेश में आई त्रासदी का की जो है पूरी जानकारी पीएम मोदी को दी। पीएम मोदी ने त्रासदी से निपटने के लिए हिमाचल प्रदेश को हर संभव मदद देने का आश्वासन दिया है। हिमाचल प्रदेश बोर्ड स्कूल शिक्षा बोर्ड ने घोषित किया पुनर्मूल्यांकन पुनर्निरीक्षण का परिणाम। हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड की ओर से मार्च 2024 में संचालित की गई जमा दो कक्षा के नियमित परीक्षार्थियों की परीक्षा के पुनर्मूल्यांकन और पुनर्निरीक्षण का परीक्षा परिणाम जो है शिक्षा बोर्ड ने शुक्रवार को घोषित किया। शिक्षा बोर्ड के सचिव डॉक्टर मेजर विशाल शर्मा ने बताया कि शिक्षा बोर्ड ने इस परीक्षा परिणाम को बोर्ड की वेबसाइट पर अपलोड कर दिया है। गाड़ी में किया था ये काम, शिमला पुलिस ने काटा उन्नीस हजार रुपये का चालान। उत्तराखंड के देहरादून से आए सैलानियों ने वाहन थार में अतिरिक्त मॉडिफिकेशन की थी, जिस कारण ट्रैफिक मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में शिमला पुलिस ने एमवी एक्ट की गंभीर अनियमितताओं को देखते हुए वाहन का उन्नीस हजार रुपये का चालान काटा। सरकारी स्कूलों में विद्यार्थियों शिक्षकों की अब ऑनलाइन लगेगी हाजिरी, नई व्यवस्था शुरू। हिमाचल प्रदेश के सभी सरकारी स्कूलों में शुक्रवार से विद्यार्थियों और शिक्षकों की ऑनलाइन हाजिरी की व्यवस्था शुरू हो गई है। ग्रीष्मकालीन स्कूलों में छुट्टियाँ समाप्त होते ही पूरे प्रदेश में इस नई व्यवस्था को लागू कर दिया गया है। मोबाइल ऐप से हाजिरी लगते ही विद्या समीक्षा केंद्र में हाजिरी का डाटा ट्रांसफर हो जाएगा। बिलासपुर पुलिस ने नाके के दौरान युवक से तेरह ग्राम चिट्टा बरामद किया। हिमाचल प्रदेश के घुमारवीं पुलिस ने एक युवक से तेरह ग्राम चिट्टा बरामद किया है। जानकारी के मुताबिक घुमारवीं पुलिस की एक टीम ने बल्लू खरियाला के पास नाका लगाया हुआ था। इसी दौरान एक कार बगेड़ की तरफ से आई। पुलिस ने कार चालक को रुकने का इशारा किया। इससे जो है पुलिस ने चिट्टा बरामद किया। अवैध खनन करने वालों की अब खैर नहीं, उद्योग मंत्री ने जारी किए निर्देश। उद्योग मंत्री हर्षवर्धन चौहान ने अधिकारियों को अवैध खनन के खिलाफ कड़े कदम उठाने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने जोर देकर कहा कि मुख्यमंत्री ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू के नेतृत्व में प्रदेश सरकार अवैध खनन को किसी भी हाल में बर्दाश्त नहीं करेगी। सिंगल यूज प्लास्टिक के प्रयोग पर दुकान दो दुकानदारों को पड़ा पच्चीस पच्चीस हजार का जुर्माना। बैजनाथ से न्यूज़ है, सिंगल यूज प्लास्टिक पर पूर्ण प्रतिबंध को प्रभावी ढंग से सुनिश्चित करने के लिए जिले भर में अधि अभियान जो है चलाया जा रहा है। इस बाबत वीरवार को एडीसी कांगड़ा सौरभ जस्सल की अध्यक्षता में हिमाचल प्रदेश राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड क्षेत्रीय कार्यालय धर्मशाला के क्षेत्रीय अधिकारी वरुण गुप्ता ने बैजनाथ में दो दुकानों का औचक निरीक्षण किया तथा दो दुकानदारों को पच्चीस पच्चीस हजार का जुर्माना भी लगाया। हमीरपुर सर्वर की समस्या के कारण छूटे लोग इस माह ले सकते हैं राशन। खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं जिला उपभोक्ता मामले विभाग के जिला नियंत्रक अरविंद शर्मा ने बताया कि पिछले महीने के आखिर सप्ताह के दौरान सर्वर में तकनीकी खराबी के कारण उचित मूल्य की दुकानों में राशन से वंचित लोग अब जुलाई महीने के कोटे का राशन इस महीने ले सकते हैं। हमीरपुर आरसेटी में ब्यूटी पार्लर के निशुल्क कोर्स के लिए जल्द करें आवेदन। मट्टन सिद्ध स्थित पंजाब नेशनल बैंक ग्रामीण स्वरोजगार प्रशिक्षण संस्थान में जल्द ही 30 दिवसीय ब्यूटी पार्लर प्रशिक्षण कोर्स आयोजित किया जाएगा। यह प्रशिक्षण बिल्कुल निःशुल्क होगा और प्रशिक्षण के दौरान खाना, कॉपी और पेन इत्यादि भी संस्थान की ओर से उपलब्ध करवाया जाएगा। प्रशिक्षण के इच्छुक उम्मीदवार की आयु 18 से 45 वर्ष के बीच होनी चाहिए। चंबा लंगेरा चंबा पठानकोट सड़क पर दरकी पहाड़ी सलूणी की 20 पंचायतों का संपर्क कटा। हिमाचल प्रदेश में मानसून सीजन के चलते ही हो रही बारिशों से सड़कों के अवरुद्ध होने का सिलसिला जारी है। ताज़ा मामले में लंगेरा चंबा पठानकोट सड़क पर केला के पास अचानक पहाड़ी दरक गई, जिसके चलते बड़ी बड़ी चट्टानें और मलबा सड़क पर आ गिरा, जिससे मार्ग यातायात के लिए पूरी तरह से अवरुद्ध हो गया। तो दोस्तों, ये थी हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।